Chinese Chicken Starter के लिए आदा किलो चिकन जिसको हम दो सीने जिसको हमने जूलियन में काट लिया है ठीक है चिकन को लंबाई में काट लिया है जिससे जूलियन या स्ट्रीप्स कहते हैं यह हमने हो गया अब इसको हम मैरिनेट करेंगे 1 teaspoon leveled नमक, black pepper 1 teaspoon, soya sauce 1 tablespoon उसके बाद इसमें जाएगा सिर्का, 1 tablespoon, एक अंडा, 3 tablespoon मैदा, इसको आप मिक्स करेंगे, अब आपकी मर्जी है, आप इसको deep fry कर लें, या आप इसको pan fry कर लें, अब मैं आ रही हूँ, इसकी sauce पे, इसके जो हमें gravy बनानी है, उसके, oil, 2-3 tablespoon, लसन, काजू, प्राइ हुए वें लेखने में जल्दी-जल्दी कर लेकी, प्याज, कश्मीरी लाल मेच, अब आप इसमें डाल दें, चिकन लीप फ्राइनी कर रही है, इसको मैं अच्छी तरह से पांच मिनिट फ्राइ करूँगी, जब तक के हमारी चिकन पिंग से वाइट हो जाएगा, अब इसमें मैं डाल रही हूं शिम्ला मिर्च एक, इसी वक आप रेड़ और येलो भी डाल दीजेगा, केचप जाएगी इसमें, चार टेबल स्पून या कॉटर कॉट्र कॉट्स, दो टेबल स्पून चिली सॉस, डाक सोयल सॉस, वन टेबल स्पून, तैयार है, ये छुला बन कर दीजाएगे, तो सिंपल, आप गालिक राइस बना लें, फ्राइड राइस बना लें, ऐसी खाएगे, चाइनिस चिकन स्टारटर अजशा, चिकन जूलियन कट आधा किलो, नमक एक चया काचमचा, काले मिर्च एक चया काचमचा, सोया सॉस इक खानी काचमचा, सिरका एक खानी काचमचा, अंडाई का़ए एक अदद, लाल पीली हरी शिम्बला में 6 पे जरूरत नमक आधा चाह का चमचा डाक सोय सॉस एक खानी का चमचा चली सॉस दो खानी की चमचे कैचप एक चथाई का कटी हरी प्यास कानिश के लिए कर दो कर दो खानी का चमचा